दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर आपको चार गोवंश एक साथ देखने को मिलेगी, जिसके अंदर राठी के अंदर भी है, साहिवाल के अंदर भी है और हल्का सा गिर मिक्स वाली जो गोवंश साथ में आपको देखने को मिलती है। और इनके साथ में यानी कि तीन गोवंश के साथ में सामने जो आप गदरे कलर की हाइफर्स देख पा रहे हो, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, तीन गोवंश के साथ में ये जो बछड़ी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक आप जरूर देखिए, क्योंकि तीन गोवंश है और एक साथ में बछड़ी है, तो पूरी रेट और पूरी डिटेल आपको पूरी जानकारी मिले। तो इसके लिए आप चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन दिया गया है उसको जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि चैनल पर आने वाली जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। गाय के डिटेल के बारे में बात करें तो उससे पहले जो एक बछड़ी है जो आपको हम फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं वो आप पहले देख लीजिए। बहुत ही बेहतरीन शानदार शो क्वालिटी की हाइफर्स जो कि अभी कंसीव होने के लिए रेडी है, यानी कि 15 से 20 दिन या एक महीने के अंदर ये सीमन सीमन या फिर आप बुल से क्रॉस करवा सकते हैं इसको, और ये हीट में आ जाएगी। पहले 8 से 10 दिन पहले हीट में आई थी, पर अभी इसको हीट में कुछ व्यवस्था न होने के कारण इसको अपने कंसीव नहीं करवा पाए। तो नेक्स्ट टाइम जब ये हीट में आती है तो आप इसको कंसीव करवा सकते हैं। और उसके साथ दूसरे नंबर पे जो गाय आप देख पा रहे हो गदरे कलर के अंदर, बहुत ही शानदार शो क्वालिटी की गोवंश, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हम्प साइज। और इसके माथे की शेप के बारे में बात करें या फिर इसके कानों के बारे में बात करें तो कमल की पंखुड़ियों जैसे लंबे कान, भारी मखमली गलकंबल और टीट्स का साइज वो भी हम आपको नजदीक से करके दिखा देते हैं। जो पहले ब्यांत के अंदर अभी डिलीवरी गाय की अभी होने वाली है, फिर भी जो इसका जो टीट्स का साइज है वो आप देख लीजिए, बहुत ही बेहतरीन प्यारा टीट्स का साइज है। गाय के डिलीवरी टाइम के अंदर अगर भी अपने बात करें तो 25 दिन का भी इसकी डिलीवरी के अंदर भी टाइम बाकी पड़ा है, यानी कि 22 दिन या 25 दिन के टाइम के बाद में इसकी डिलीवरी अभी होने वाली है। और इस दोस्तों इस गाय की कीमत के बारे में बात करें या फिर इसकी दूध देने की क्षमता के बारे में बात करें तो इसकी जो दूध देने की क्षमता रहने वाली है, इसकी माँ को रिकॉर्ड को देखते हुए पहली बार के अंदर ये दूध देने की क्षमता जो रखेगी वो लगभग 14 लीटर के प्लस में जाएगी, यानी कि 14 लीटर प्लस मिल्किंग कैपेसिटी इसकी रहने वाली है। और कीमत है जो कीमत भी हम आपको बताएंगे, तो वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप बने रहिए। सेकंड नंबर पे जो गाय आप देख पा रहे हो, इस गाय की डिटेल के बारे में अगर अपने बात करें तो इसकी डिलीवरी के अंदर अभी 20 दिन का भी टाइम बाकी है। अडर के अंदर जो सलवटे हैं वो आप देख पा रहे हैं। इसकी अगर दूध देने की क्षमता के बारे में अगर अपने बात करें, इसकी जो दूध देने की क्षमता रहने वाली है वो 14 से 15 लीटर के समथिंग इसकी दूध देने की क्षमता भी रहने वाली है, क्योंकि फर्स्ट ब्यांत के अंदर इसने 13 लीटर के करीब दूध दिया हुआ है। अब के बाद सेकंड टाइम इसकी डिलीवरी होने वाली है, तो जिससे कि हम इससे उम्मीद कर सकते हैं कि लगभग ये 14 से 15 लीटर तक दूध देने की क्षमता तक जाएगी। और इसकी जो टीट्स की क्वालिटी है वो भी आप देख लीजिए, मुठिया थन लिए हुए, अडर के अंदर जो सलवटें हैं वो अच्छी है। उसको अनुमान और उसके मुताबिक देखते हुए पिछले ब्यांत के दूध को देखते हुए लगभग ये लगता है कि इतना दूध देने वाले स्वाभाविक बनता ही है। और जो थनों की बात करें तो उसके जो टीट्स का साइज है वो मुठिया थन लिए हुए है।
ए वन क्लास की गोवंश और इसकी जो टीट्स का साइज है वो भी शानदार है। नाभि का जो साइज है, नेवल है, वो भी बहुत ही प्यारी है। हम्प का साइज के बारे में बात करें, जो मेनली जो देसी गोवंश के अंदर अपने को देखने को मिलती है, हम्प का size extra ordinary hump size है। और इसके बाद सेकंड नंबर में जो तीसरे नंबर पे जो गाय आप देख पा रहे हो, इस गाय की डिलीवरी अभी, गाय की डिलीवरी के अंदर भी एक महीने का टाइम बाकी पड़ा है और एक महीने के टाइम के बाद में ये बच्चा देगी। गाय की डिलीवरी टाइम में बात करें तो तीसरी बार यह बच्चा देगी, यानी कि थर्ड टाइम इसकी अभी डिलीवरी होने वाली है। दूध देने की क्षमता के बारे में बात करें तो 15 से 16 लीटर के करीब यह दूध देने की क्षमता रखने वाली है। और गाय की जो डिलीवरी टाइम में भी एक महीने का टाइम बाकी है। हम्प का साइज है, शानदार हम्प साइज इसका भी, गलकंबल शानदार है, पीठ पुट्ठे का जो स्लोप है वो भी बहुत ही बेहतरीन और शानदार है। और ये चारों की चारों गोवंश, यानी कि तीन गाय जिनकी डिलीवरी के अंदर अभी 20 दिन, 25 दिन या एक महीने का जो टाइम बाकी है। और इसके साथ में जो एक साइफर साहिवाल की, सॉरी चोलिस्तानी ब्रीड की, जो कि एक साथ आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। इनकी अगर कीमत के बारे में बात करें दोस्तों तो चारों की चारों की जो कीमत रखी गई है वो सिर्फ और सिर्फ एक लाख रुपए के अंदर, मात्र वन लाख के अंदर आज आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। कोई भी किसान मित्र अगर खरीदने की इच्छा रख रही हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पे कॉल करके, व्हाट्सएप मैसेज करके आप संपर्क कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी के बारे में बात करें, अगर कोई भी किसान मित्र अगर यहाँ से गोवंश खरीदता है तो ट्रांसपोर्ट की फुल फैसिलिटी रहेगी, यानी कि आपको घर बैठे ही गौ माता प्राप्त हो जाती है। और अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो विजिट भी कर सकते हैं। श्री गंगानगर से 15 किलोमीटर की दूरी पे अपने जो ये फार्म है, तो आप यहाँ पर पहुंच करके इन गोवंश को देख करके अच्छी तरह से चेक करके भी ले जा सकते हैं। पसंद आपकी है, इच्छा आपकी है। और दोस्तों एक बात मैं अपने को दोस्तों और मित्रों को बता देना चाहता हूँ कि देसी गोवंश के प्रति ही प्रेरित होइए। देसी गोधन है वो ही अपने बढ़ावा दीजिए। और हम भी जो इसको मुहिम को लेके चले हुए हैं कि देसी गोवंश को बढ़ावा देने के लिए, तो आप अगर कहीं से भी अगर गोवंश खरीदते हैं तो देसी गोवंश ही खरीदिए, चाहे आप राठी लीजिए, साहिवाल लीजिए, थारपारकर लीजिए, हरियाणा ब्रीड लीजिए, कोई भी ब्रीड अगर आप ले रहे हो तो सिर्फ देसी गोवंश को ही प्रति होइए, प्रेरित होइए। तो दोस्तों गोवंश की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से आप हमारे को जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय गौ माता।